Hello, good morning friends. ये हमारा पहला लेक्चर है इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस पर। इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस को हम किस तरीके से कवर करने वाले हैं ये आपको पॉलिटी के बेस पर पता चल जाएगा। साथ ही साथ आप जो रेफरेंस बुक अगर लेना चाहते हैं तो आप लक्ष्मीकांत को रेफरेंस कर सकते हैं। अगर आपने ये सीरीज़ पूरी कंप्लीट देख ली है और जो भी टॉपिक आप पढ़ रहे हैं उस टॉपिक को पढ़ने के बाद अगर आप लक्ष्मीकांत को पढ़ेंगे तो आपकी क्लैरिटी ज़्यादा इंश्योर होगी। साथ ही साथ हर एक टॉपिक के बाद हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के साथ भी डील करेंगे, तो आपको यहाँ पर कंप्लीट होलिस्टिक सिलेबस मिल जाएगा। चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट, भारत का संविधान किस तरीके से बना। कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट को हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। एक पार्ट है सेवनटीन सेवेंटी थ्री से एटीन फिफ्टी थ्री तक का और दूसरा पार्ट है सेवनटीन फिफ्टी एट से नाइनटीन फोर्टी सेवन तक का। सेवनटीन सेवेंटी थ्री में रेगुलेटिंग एक्ट आया था, पहला रेगुलेटिंग एक्ट, और इस तरीके से इस रेगुलेटिंग एक्ट की सीरीज एटीन फिफ्टी थ्री में जाकर फिनिश होती है। एटीन फिफ्टी एट का वो टाइम था जब इंडिया का एडमिनिस्ट्रेशन और पॉलिटी सीधे क्राउन के हाथों पर चली गई थी। तो एटीन फिफ्टी एट और nineteen forty seven India Independence Act. तो हम दो पार्ट में इसे पढ़ेंगे और क्या चेंजेस हुए ये हम देखेंगे। आज हम पढ़ेंगे सेवनटीन सेवेंटी थ्री से एटीन फिफ्टी थ्री और जितने टॉपिक्स हम कंप्लीट कर पाते हैं उसके आगे की कंटिन्यूटी हमारे नेक्स्ट लेक्चर में होगी। रेगुलेटिंग एक्ट सेवनटीन सेवेंटी थ्री, इसमें इंपॉर्टेंट क्या क्या था? It elevated Governor of Bengal Warren Hastings to the Governor General of Bengal. तो वॉरेन हेस्टिंग उस समय ईस्ट इंडिया कंपनी के गवर्नर हुआ करते थे। इनका जो पोस्ट था, इनकी जो पद था, ये बंगाल के गवर्नर से बढ़ाकर गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कर दिया गया था। गवर्नर जनरल का मतलब ये है कि सबसे सीनियर मोस्ट और अथॉरिटेटिव बंगाल के लिए अब वॉरेन हेस्टिंग होंगे। तो Governor General of Bengal. Presidencies of Madras and Bombay coming under the Bengal control. तो इनका गवर्नर जनरल का पद बढ़ाने का रीज़न क्या था? इंडिया के अंदर सेवनटीन सेवेंटी थ्री में तीन प्रेसिडेंसीज थी। एक थी कैलकाटा या बंगाल प्रेसिडेंसी, एक थी बॉम्बे प्रेसिडेंसी और एक थी मद्रास प्रेसिडेंसीज। ये तीन अलग अलग प्रेसिडेंसीज थी ईस्ट इंडिया कंपनी या कहें ब्रिटिश इंडिया की। इन तीनों में गवर्नर बैठा करते थे, पर इन तीनों में सीनियर मोस्ट गवर्नर जनरल को कर दिया गया था। जैसा अभी आप, आपने हाल ही में आर्म्ड फोर्सेस में एक चेंज देखा था, chief of defence staff C D S की पोस्ट आई, तो तीनों आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के अलग अलग सीनियर मोस्ट ऑफिसर होते थे, लेकिन उनमें से भी अब सीनियर मोस्ट एक बना दिया गया है सी डी एस। तो ये तीनों इस सी डी एस के अंडर में आ जाएंगे। Yes, unification of armed forces के लिए ये स्टेप लिया गया था। सेम यही गवर्नर जनरल को लेकर ईस्ट इंडिया कंपनी ने ये कदम उठाया था। Governor General was provided with an executive council of four to assist military and non military decision which was taken by the majority of council. Governor General could vote in any case of tie. Governor General को एडमिनिस्ट्रेशन चलाने के लिए चार लोगों की काउंसिल दी गई थी। इन चार लोगों की काउंसिल के बाद ही गवर्नर जनरल कोई फैसला कर सकते थे। अच्छा, गवर्नर जनरल किन किन फील्ड को लेकर फैसला करते थे? एक मिलिट्री को लेकर और एक नॉन मिलिट्री डिसीजन, तो बट एंड ऑब्वियस है। चार लोगों में हो सकता है कि दो की यस हो और दो की नो हो। इस केस में जो डिसाइ जो डिसीजिव है, डिसीजिव जाता था गवर्नर जनरल के पास। तो गवर्नर जनरल जो हैं, गवर्नर जनरल फाइनल अथॉरिटी थे अगर टाई के केस पर किसे सबसे पहले वोट देना है, ठीक है, या किस फैसले को यस बोलना है। नेक्स्ट चलते हैं। सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट में ही एक सुप्रीम कोर्ट बनाया गया था। सुप्रीम कोर्ट में एक चीफ जस्टिस थे और इन चीफ जस्टिस के साथ तीन और जजेस इंक्लूड किए गए थे। आपसे इन चीफ जस्टिस के बारे में या इंडिया में पहली बार सुप्रीम कोर्ट किस एक्ट के बाद आया, सत्रह सौ तिहत्तर एक्ट के बाद, ये फैक्ट आपसे पूछा जाता है। इस सुप्रीम कोर्ट के लिए आज की जो सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग है वो बिल्डिंग नहीं थी। फोर्ट विलियम हुआ करता था कैलकाटा में, जहां पर अंग्रेजों का पूरा एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस चलता था फोर्ट विलियम से ही। यहीं पर एक छोटे से कमरे में सुप्रीम कोर्ट एस्टेब्लिश किया गया था। तो सत्रह सौ चौहत्तर में इस एक्ट के थ्रू फोर्ट विलियम में एक सुप्रीम कोर्ट बनाया गया। एक चीफ जस्टिस और तीन जस्टिस यहाँ पर होते थे। चीफ जस्टिस के बारे में पूछा जा सकता है, एलिजा इम्पे पहले चीफ जस्टिस थे। ये वॉरेन हेस्टिंग के बहुत अच्छे दोस्त भी थे। अब अगर हम कैलकाटा में आगे फर्दर देखते हैं, this act prohibit the servant of company from engaging in private trade और accepting the present and bribe from the natives. तो जो नेटिव होते थे, मतलब यहाँ के राजा जो होते थे, ईस्ट इंडिया कंपनी में करप्शन बहुत तेज़ी से बढ़ रहा था। ये जो करप्शन बढ़ रहा था, इस करप्शन को रोकने के लिए इस एक्ट ने कहा था कि कोई भी कंपनी का, ईस्ट इंडिया कंपनी का मेंबर लोकल ट्रेड में नहीं हो सकता है या खुद का ट्रेड कंटिन्यू नहीं कर सकता, साथ ही साथ वो नेटिव से किसी प्रकार का गिफ्ट नहीं ले सकता है। यही चीज़ हम देखते हैं आज के सिविल सर्वेंट्स के ऊपर भी लागू होती है। British government strengthen the control over company through the court of director, governing body of company, to report on its revenue, civil and military affairs. British government ने रेगुलेटिंग एक्ट के थ्रू ईस्ट इंडिया कंपनी पर अपनी पकड़ मजबूत की थी। कैसे? इन्होंने एक कोर्ट ऑफ डायरेक्टर असाइन किया था और court of director governing body थी कंपनी की। तो क्वेश्चन यहाँ से भी होता है कि कोर्ट ऑफ डायरेक्टर किस एक्ट के थ्रू आया। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर का काम क्या था? Court of director revenue, military और सिविल अफेयर्स के जो भी काम ईस्ट इंडिया कंपनी कर रही है उन सबका लेखा जोखा रखती थी। इसके बाद आ जाता है पिट्स इंडिया एक्ट। तो पिट्स इंडिया एक्ट को हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। ये हमारा सत्रह सौ तिहत्तर का एक्ट, इसमें जितनी चीज़ें हमने यहाँ पर देखी हैं आपको सिर्फ उतने ही पॉइंट्स याद रखने हैं। इसके अलावा आप फर्दर किसी पॉइंट को अगर जानना चाहें तो कमेंट सेक्शन में बता दें, मैं उसे एक्सप्लेन कर दूंगा। Thank you.